hello students to yaha per person is P is an odd prime number and TP is the following set of 2 cross 2 metric TP a case type administrators then our first question the number of a in PP such that it is either symmetry or excuse my trick or booked a determinant of a is divided by P is तो कितने ऐसे matrix होगा जो symmetric y SQ symmetric होगा और P से divisible होगा ठीक उसका determinant P से divisible होना चाहिए ठीक है तो पहले हम लोग cases लिएते हैं अगर मालों कि A जो है वो हमारा symmetric matrix है ठीक है अगर A symmetric matrix है तो हम यहां से क्या बोल सकते हैं P equal to C होना चाहिए ठीक है और B equal to C अगर होगा तो determinant of A की value हम क्या बता पाएंगे determinant of A हो जाएगा आपका determinant of A क्या हो जाएगा A square minus B square ठीक है और यह value कितने हो जाएगे A minus B into A plus B ठीक है पहला symmetric के वाला case हम लेके चल रहा है अब अगर यह determinant जो है वो divisible by P है तो इसका मतलब क्या होगा या तो A minus B P से divisible होना चाहिए या A plus B P से divisible होना चाहिए ठीक है अब यहां पर फिर से हम लोग फरस्ट ले लेते हैं ठीक है तो फरस्ट अगर लेते हैं इफ A plus B is divisible by P ठीक है अगर A plus B एगर divisible by P है तो A और B की क्या-क्या possibility हो सकती है क्योंकि हमें दो ही number चूज़ करने पड़ेंगे ठीक है तो A और B A और P आपके पास क्या क्या हो सकता तो अगर हम A 1 लेते हैं तो P क्या हो जागा 1 minus P type का ठीक है अगर यह 2 होगा तो P minus 2 टाइप का और ऐसे ही last क्या हो जागा अगर यह P minus 1 होगा तो यह 1 हो जाएगा तो टोटल कितनी possibility हमें यहां पर दिख रही है यहां पर हमारा पास टोटल कि P minus 1 ways हमें यहां पर दिख रहा है ठीक है कब यह हो गया जब A plus B जो है वो divisible by P है ठीक है अगर A minus B divisible by P होता है तो क्या होता है if A minus B is divisible by P then A minus B अगर divisible by P होगा तो क्या होना पड़ेगा है P क्योंकि odd number है ठीक है तो हम यहां पर क्या बोल सकते हैं यह तभी होगा जब A minus B equal to zero होगा ठीक है और A minus B equal to zero होगा इसका मतलब कैसा कैसा रखता है 1,1 ठीक है जीरो भी ले सकते हैं क्योंकि P की value 0 भी हो सकती है 2,2 और इस टाइब से P minus 1, P minus 1 ठीक है च्टोटल यहां पर हमारे पास कितने केसे होगे यहां हमारे पास टोटल क्योंट प्योईज हो गया कि यहां पर टोटल हमारे पस की वेज हो गया थीक है तो यह हमारे पास किसके लिए आगे ग्रेट से अगर यो स्क्यू सिमेटेक अगर एक the if a is इस क्यूं सिमेट्रिक एक गईस क्ऊंट्रिक उगर इस्क्यूं सीमेट्रिक एक उगर इस ग्रत श्यूं को ए मैटरिक से मेट था परकानीर की और बानी अगर नपस्ट कर्ण सकत avanz प्लस एक्वल टू जीरो और अगर यह कंडिशन होगी तो यहां से आपको अगर आप डिटर्मिनेंट की बात करें क्योंकि यह पी जो है वह हमारे क्या है और नमबर ठीक है तो अगर यह डिटर्मिनेंट डिविजबल होना परेगा इसका मतलब होना परेगा कितनी आ जाएगी यहां से देखो ऑघर आपके पास भी स्कॉार्ड है और यह वी ऑडिवीजबल होगा जब यह एक्वल टू-जीरो हो जाएगा तो यहां से क्या कंडिशन हा जाएगी वी केवल टू-ज गहाऊंड कर रहे किस तो टॉटल नमबर के हमारे पास और से जाएंगे इक वाली इसमें वाले तो ड़ी तो दीर माइनस वन करके में मेकर्ण होदी सुझात्य तो यौध। भी मायनस वन टाईप के नंटरिक्स हमारे पास पॉसिबल है ठीक है कौन सा अप्शन आपका हो जाएगा यह अप्शन आप यहां पर मर्क कर सकते हो ठीक है